Hello friends, तो दोस्तों aaj ki video mein हम बात करने वाले हैं piling ke test के बारे में। पिछली वीडियो में हमने बात की थी पाइल kaise karte hain, तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि अगर हमें पाइल का टेस्ट कराना हो तो हम कैसे कराएं। तो देखो, मैंने ये चार्ट आपके, अ, स्क्रीन पर खुला हुआ होगा, pile load calculation chart for pile test. तो इसमें क्या होता है कि हमने जैसे दो डाई की, अ, पाइल कराई है, 300 डाया एंड 375 एम एम डाया, ठीक है। अगर हम इसकी 300 डाई की, अ, टेस्ट लोड की बात करें तो इसमें देखा रखा होगा load carrying capacity of pile, यानी कि टन में हमारा जो वेट रहने वाला है वो 10 टन तक हमारा 300 डाया जो है वो झेल सकता है। फैक्टर ऑफ सेफ्टी, यानी कि अगर सेफ्टी के लिए हम बात करें तो 3 से मल्टीप्लाई, 3 गुना, 10 टन अगर हमारा 300 डाई का पाइल लोड झेल रहा है तो 3 गुना तक झेल लेगा, तभी उसे एकदम सेफ्टी माना जाएगा, ठीक है। तो 30 टन इसका जो अल्टीमेट लोड होगा, अल्टीमेट लोड यानी कि जो हमारा टेस्ट का आखिरी लोड होगा वो होगा 30 टन, ठीक है। इसी तरीके से 375 डाया में, 375 डाया में चौ-, 14 टन यानी कि 14 टन होता है, तो इसका भी सेफ्टी फैक्टर, अ, जो है वो 3 है, यानी कि 42 टन तक हमारा 375 डाया वाली, अ, जो पाइल है वो लोड बेयरिंग कर सकती है। तो इसी को, इस चार्ट के द्वारा ही हमने पाइल, piling ka test कराया। टेस्ट कैसे कराया वो मैं वीडियो में आपको आगे लेकर चलता हूँ, उसमें हम बात करेंगे कि पाइल हम, पाइल का हमारा टेस्ट कैसे होता है, क्या इसके रूल्स रहते हैं, क्या नियम रहते हैं और किस तरीके से इसको किया जाता है। तो देखो, सबसे पहले ये होता है एक हाइड्रोलिक जैक। हाइड्रोलिक जैक आपने देखा होगा, क-, ज़्यादातर छोटी-छोटी गाड़ियाँ या फोर व्हीलर हो गई या फिर ट्रक वगैरह हो गए, उनके पास अब ज़्यादातर हाइड्रोलिक जैक रहता है। तो ये जैक यहाँ पर लगाया जाता है। एक तो ये लोड जो हमारा ये आप बे-, बैग देख रहे हैं, जो रेते के बैग भरे हुए हैं, इन्होंने एक platform बनाया है, platform पे ये इन्होंने कट्टे भर के रेते के रखे हैं और उस पर ये अब इन्होंने हाइड्रोलिक जैक लगा दिया है। इस जैक के ज़रिए से यहाँ ये अब इसमें क्या होता है, इसमें डबल, अ, जैक होता है। ये तो यहाँ पर हाइड्रोलिक हो गया और इसका जैक अंदर की साइड होता है, जहाँ पर ल-, जस्ट उसके नीचे platform के नीचे उसको फिक्स किया जाता है। ये एक हम घड़ी इसकी यहाँ पर ये फिक्स करते हैं, इसका लोड बताती है, ये इसकी घड़ी जो है फिक्स होती है। ये इन्होंने platform बना के रखा हुआ है काफ़ी बड़ा, और इस पर हमने जो रखा हुआ है वो 60 टन का रखा हुआ है, क्योंकि हमारा जो स्टार्टिंग में था वो 60 टन का एक टेस्ट कराने का कैलकुलेट, कैलकुलेट हुआ था, लेकिन उसके बाद में 30 और 42 टन पे रह गया था। अब ये होता है इनका जैक, जैसे हाइड्रोलिक इनका बाहर रखा हुआ है, ये होता है जैक। अब जैक में भी ये दो साइड में एक घड़ी लगी होती है, ज़ीरो पे इन्होंने सेट करके रखा हुआ है, इसी तरीके से उस तरफ भी इन्होंने ज़ीरो पे सेट करके रखा हुआ है। ये पूरा platform जो है हमारा इस जैक पे रुका हुआ है। देखिए आपको दिख रहा होगा इस platform पे ये हमारा पूरा, ये पूरा platform हमारा इस जैक पे रुका हुआ है। जैसे ही हम इसको स्टार्ट करेंगे तो ये जैक इस पूरे platform को अप करेगा, यानी कि उठाएगा। इसी तरीके से आपने देखा होगा, फोर व्हीलर हो गई या फिर ट्रक वगैरह में, इन लोगों के पास ये हाइड्रोलिक जैक आते हैं। लेकिन हाइड्रोलिक जैक उनका सेम एक ही होता है, लेकिन इसमें क्या किया इन्होंने, जैक अलग दे दिया है और हाइड्रोलिक अलग दे दिया है, ताकि हाइड्रोलिक हम बाहर रख के सब कोई भी अगर हम किसी को चेक करा रहे हैं तो उसको हम उसको चेक करवा सकें आसानी के साथ, ताकि उसको अंदर जाने की ज़रूरत ना पड़े, जिससे कोई प्रॉब्लम या फिर ना हो। जैक को उस platform को उठाने, उठाते वक्त अगर कोई दिक्कत आती है तो उसमें प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए जैक को अंदर लगाते हैं और हाइड्रोलिक को उसको बाहर रखते हैं। तो उसके हिसाब से इसका जो है पाइल टेस्ट किया जाता है। अब टेस्ट करने के लिए इसको पंद्रह मिनट, यानी कि अगर हम किसी लोड को अप कर देते हैं, अगर हमने कोई लोड दे दिया कि भाई पाँच टन का लोड हमने, स्टार्टिंग जो होती है पाँच टन की होती है, पाँच टन का लोड देने के बाद हम इसको रोक देते हैं और लगभग पंद्रह मिनट तक हम इसको उस पाँच टन लोड के साथ इसी, उसी पोजीशन में लगा रहने देते हैं। ये देखिए, ये इसके मैं आपको बता दूँ, ये होती है रैम डाया 216 एम एम होता है लोड इन, और इसका जो लोड होता है इसमें किलो, किलो न्यूटन में दिया गया है। किलो न्यूटन में और टन में क्या फ़र्क होता है कि अगर हमारा एक हज़ार, मतलब हंड्रेड अगर किलो न्यूटन है तो यानी कि टेन टन होता है वो, ठीक है। तो इस, अब ये इन्होंने सेट करके रखा हुआ है इसको। अब इसको ये क्या करेंगे, ये आप देख रहे होंगे इन्होंने एक जो उसकी रॉड रखी हुई है, रॉड हाइड्रोलिक जैक में फंसा, हाइड्रोलिक में फंसा के रखी है। अब ये स्टार्ट करेंगे इसको, तो ये धीरे धीरे इसका लोड अप कर रहे हैं, यानी कि जो हमारा जैक है वो अप हो रहा है और platform को ऊपर की साइड में उठा रहा है। तो अब धीरे धीरे जब ये पोजीशन पे अपनी आएगा तो ये पूरा platform अप करेगा, जैक अप करेगा। तो इनका जो नंबर एक वाला जो स्टेप रहता है वो रहता है पाँच टन, यानी कि सिर्फ पाँच टन ही ये लोड अप करेंगे। उसके बाद में ये पंद्रह मिनट तक रेस्ट करने देंगे उसको, यानी कि उसी पोजीशन में उसको छोड़ दिया जाएगा पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट के बाद, पंद्रह मिनट के बाद इस पर फिर ये पाँच टन बढ़ाएंगे, यानी कि दस टन कर देंगे टोटल। टोटल दस टन करने के बाद ये पंद्रह मिनट का फिर रेस्ट लेंगे। उसके, उस जो पंद्रह मिनट का ये टाइम लेते हैं उसमें ये अपना एक जो उनका वो होता है, बॉन्ड होता है, जो भी होता है, जैसे जिससे वो रिपोर्ट तैयार करते हैं, वो अपना फिल करते हैं कि इतने टाइम पे उस पर टाइम लिखा जाता है कि इतने टाइम पे हमने इतना लोड दिया और इतने टाइम पे इतना लोड दिया, इतने टाइम पे इतना लोड दिया। तो इसी तरीके से हर एक चीज़ को नोट किया जाता है इनके बॉन्ड में। उसी बॉन्ड के द्वारा रिपोर्ट तैयार की जाती है कि भाई इस कंपनी में इन लोगों ने ये piling कराई तो इस पाइल में ये इतना लोड इनका पाइल जो है वो ऑब्जर्व यानी कि बेयरिंग कर रही है और पाइल जो है सक्सेसफुल है। अगर फेल हो जाती है तो उसमें फेलियर का रिपोर्ट बनता है। तो अब आप देख रहे होंगे ये सुई देखो ऊपर हो रही है, तो सुई ऊपर हो रही है, तो ये अब हमारी सुई जो है वो पाँच टन पे पहुंच गई है। ये जो छोटा खाना आप देख रहे हैं, ये छोटा खाना जो देख रहे हैं आप, ये एक टन का होता है, पाँच टन इसका हो गया है। अब अगर हम बात करें तो देखिए ये इस वक्त चालीस टन पे पहुंच चुकी है, यानी कि 400 किलो न्यूटन, 40 टन पे ये सुई पहुंच चुकी है। ठीक है, ये देखो 40 टन पे ये पहुंच चुकी है। अब इसको ये आधा घंटे तक इसी वेट पे रेस्ट कराएंगे। रेस्ट कराने के बाद जब आधा घंटे तक हमारी पाइल नहीं धंसती है तब ये पाइल, पाइल टेस्ट हमारा एकदम सक्सेसफुल है। क्या होता है कि 12 एम एम तक अगर आपकी पाइल 12 एम एम तक धंसती है ज़मीन में तो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि आपका जो पाइल है वो सक्सेस हो गया है। ठीक है, इसमें 12 एम एम के बाद अगर धंसती है, 12 एम एम से ज़्यादा अगर धंसती है पाइल, तो फिर वो पाइल आपकी फेल हो गई है। तो ये भी आपको याद करना ज़रूरी है कि अगर कोई भी पाइल है 12 से यानी कि 300 से 600 डाई तक, 600 डाई तक पाइल जो होती है वो 12 एम एम तक धंसती है, इससे ज़्यादा नहीं धंसनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चैनल को subscribe करें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि कोई भी वीडियो अगर हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।